Welcome to the 17th lecture of the playlist Tutorials on Node.js and ReactJs for Beginners. इस लेक्चर में हम समझेंगे Bootstrap क्या है और रिएक्ट में Bootstrap का यूज़ क्यों किया जाता है और इसी के साथ हम सीखेंगे कि रिएक्ट में फॉर्म्स को क्रिएट कैसे किया जाता है। तो स्टार्ट करते हैं काम। आगे बढ़ने से पहले कर लेते हैं एक बार रिवाइज। तो हमने यूज़ स्टेट हुक को इंपोर्ट किया था user form dot J S file में और चाइल्ड कंपोनेंट यूज़र फॉर्म को पेरेंट कंपोनेंट की फाइल ऐप डॉट जे एस में इंपोर्ट किया था। फिर हमने यूज़ स्टेट हुक का use child component user form में इनपुट फील्ड्स की स्टेट को मैनेज करने के लिए किया था। उसके बाद हैंडल सबमिट इवेंट हैंडलर का यूज़ किया था। Handle submit event handler form के सबमिशन प्रोसेस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। ये फॉर्म के डेटा को सर्वर एपीआई को भेजता है। फॉर्म के सक्सेसफुल सबमिशन पर सक्सेस मैसेज को डिस्प्ले करता है। फॉर्म फील्ड को क्लियर करता है, एरर को हैंडल करता है और एरर मैसेज को यूज़र को डिस्प्ले करता है। और हमने एक्सियोस को भी इंपोर्ट किया था। तो एक्सियोस एक जावास्क्रिप्ट की पॉपुलर लाइब्रेरी है जो कि एचटीटीपी रिक्वेस्ट के लिए मेथड्स को प्रोवाइड करती है। और यहाँ पर हम axios.post method का यूज़ कर किया है हमने बैकएंड यानी कि सर्वर को पोस्ट रिक्वेस्ट भेजने के लिए। लेकिन एक्सियोस को इंस्टॉल करना रह गया था, तो अब हम करते हैं एक्सियोस को इंस्टॉल। Npm install axios की कमांड से हमने किया एंटर। इसके बाद तो हम देख रहे हैं कि हमारा एक्सियोस इंस्टॉल हो चुका है। तो अब जानते हैं कि Bootstrap क्या है और रिएक्ट में हम इसका क्यों यूज़ करते हैं। तो Bootstrap एक popular open source front end framework है जिसे हर कोई एक्सेस कर सकता है। तो हम भी अब इसे एक्सेस करते हैं और देखते हैं कि इसको कैसे इंस्टॉल करना है। तो इंस्टॉल करने की कमांड है npm install bootstrap। इसके बाद जो भी एक वर्जन है तो उसको हमने कॉपी कर लिया और हम टर्मिनल में कर देंगे पेस्ट और कर देंगे साथ में एंटर। तो ये हो जाएगा इंस्टॉल और ये बहुत जल्दी इंस्टॉल होता है, हो भी गया है। तो इसके बाद हमने अब इंक्लूड करना है जो जेम इंस्टॉल है ये है रूबी ऑन रेल्स के लिए। इसके बाद हमने इंस्टॉल करना है सीएसएस को। तो सीएसएस के लिए हमने लिंक वाले कोड को कॉपी कर लिया और Bootstrap की सीएसएस को इंक्लूड करने के लिए हम जाएंगे सबसे पहले index.html file में, ताकि ग्लोबली हम इंक्लूड कर पाएँ सीएसएस को अपने कोड में, अपने प्रोजेक्ट में। तो यहाँ पे min.css ये वाले कोड को मैंने पहले ही पेस्ट कर दिया है, कॉपी एंड पेस्ट। तो इसे करना है हेड टैग से पहले। उसके बाद जावास्क्रिप्ट के लिए स्क्रिप्ट वाले कोड को करना है कॉपी और इसको पेस्ट करना है index.html file में हेड टैग के बाद। ये मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ, ये मैंने आप लोगों को दिखाने के लिए किया है। और दूसरी बात ये कि हम रिएक्ट में Bootstrap का यूज़ क्यों कर रहे हैं। तो रिएक्ट में Bootstrap का यूज़ वेबसाइट्स को रिस्पॉन्सिव बनाने में किया जाता है। Bootstrap एक वैल्यूएबल टूल है, चाहे बिगिनर्स हों या एक्सपीरियंस डेवलपर्स हों। Bootstrap का यूज़ रिएक्ट में ही नहीं बल्कि वेब डेवलपमेंट इंडस्ट्री में सब इसका यूज़ करते हैं। वहाँ इतना टाइम नहीं होता कि खुद से बैठ के सीएसएस लिखी जाए, और Bootstrap बनाया ही इसलिए गया है कि जो कोड ऑलरेडी लिखा हुआ है उस पर क्यों टाइम वेस्ट करना। तो हमने Bootstrap की सीएसएस को और जेएस को, जावास्क्रिप्ट को, दोनों को कर लिया है अपनी index.html file में इंक्लूड। और हम रिएक्ट में फॉर्म्स को क्रिएट करने के लिए भी Bootstrap का ही यूज़ करेंगे। तो जाके देखते हैं, डॉक्स में जाते हैं, या हम एग्जाम्पल में भी पहले जाते हैं डॉक्स में देखते हैं, और उसके बाद जाते हैं यहाँ पर। इसके बाद कंपोनेंट्स हैं बहुत सारे, तो फॉर्म्स तो अलग से ही होगा क्योंकि फॉर्म ये है फॉर्म, जाते हैं ओवरव्यू में। तो यहाँ पर आ, हम फॉर्म कंट्रोल का भी यूज़ करने वाले हैं। जब हम फॉर्म्स बनाएंगे तो फॉर्म कंट्रोल को ओपन करके देखते हैं। तो देखिए, अगर आपको ऐसा कोई फॉर्म बनाना है तो आप इस कोड का यूज़ कर सकते हैं। तो उसमें आपने लेबल, इनपुट और टेक्स्ट एरिया इन सब का यूज़ किया है। साथ में आपने जो क्लास नेम का यूज़ की करेंगे आप यहाँ पे, जैसे हमने क्लास लिखा है हर जगह, क्योंकि एचटीएमएल के लिए हम क्लास लिखते हैं। अगर हमें आ, हम क्योंकि जे एस एक्स लिख रहे हैं तो हम यहाँ पे लिखेंगे class name attribute, class name equal to form control. तो लेआउट्स में जाके देखते हैं और हम क्या-क्या यूज़ करने वाले हैं। हम यूज़ करेंगे कंटेनर्स का। जो कंटेनर्स होते हैं ये फंडामेंटल बिल्डिंग ब्लॉक होते हैं Bootstrap के लिए, जिसमें आपका पैडिंग भी आ जाती है, अलाइनमेंट आ जाता है और डिवाइस के लिए व्यू पोर्ट आ जाता है। तो हम कंटेनर्स के लिए क्लास नेम कंटेनर का यूज़ करेंगे।
क्लास, यहाँ पे क्लास की जगह हम एट्रीब्यूट लिखेंगे class name equal to container, क्योंकि हम यूज़ कर रहे हैं जे जे एस एक्स का। उसके बाद हम दूसरा देखते हैं, लेआउट में ही कंटेनर हो गया, ग्रिड को देखते हैं। तो हम ग्रिड सिस्टम का भी यूज़ करेंगे। यहाँ पे हम कॉलम्स जब भी हम अभी फॉर्म बनाएंगे तो वहाँ पर हम class name equal to row लिखेंगे, class name equal to column लिखेंगे। तो हम Bootstrap का बहुत ज़्यादा यूज़ करने वाले हैं अपने फॉर्म को बनाने में। और उसके बाद हम आ, और भी ज़्यादा जो कंपोनेंट्स हैं उनका हम यूज़ कर सकते हैं। बाकी जब हम वेबसाइट को बनाएंगे तो हम अकॉर्डियन को भी बना सकते हैं, नैव बार को, को बनाने के लिए इसका यूज़ कर सकते हैं। इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। आप मतलब अभी तो हम सिर्फ फॉर्म्स की बात कर रहे हैं, लेकिन फॉर्म्स के अलावा भी बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं यहाँ पे। तो फॉर्म्स के अंदर ही अभी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि ग्रुप आ गए इसमें, तो हम फॉर्म ग्रुप का यूज़ कर सकते हैं। अभी मैंने आपको लेआउट में जाके दिखाया था फॉर्म कंट्रोल, फॉर्म कंट्रोल का भी यूज़ कर सकते हैं। तो धीरे धीरे करके हम Bootstrap को एक्सप्लोर भी करते रहेंगे और अपना काम हम आगे करते भी रहेंगे। साथ में हम ड्रॉप डाउन का भी बहुत यूज़ करने वाले हैं, तो उसको भी देख लेते हैं। ड्रॉप डाउन का यूज़ हम फॉर्म में भी करने वाले हैं और क्या पता हम आगे भी और ज़्यादा इसका यूज़ करें। तो हमें ऐसा अगर ड्रॉप डाउन बनाना है तो उसके लिए हम इस कोड का यूज़ करेंगे जो हमें नीचे दिया हुआ है। अगर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो तीनों ऑप्शन जो एक्शन, अनदर एक्शन और समथिंग एल्स here जो भी लिखा हुआ है, सब ऑप्शन में यहाँ पे दिख जाएगा। तो जो हमारा Bootstrap है बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और हम पूरे फ्रंट एंड में इसी का यूज़ करने वाले हैं, इसी की हम क्लास नेम का यूज़ करने वाले हैं। तो हमने इस फॉर्म को बनाना है तो हम पूरा ही Bootstrap की हेल्प लेने वाले हैं इसमें। तो जैसे हमने सैल्यूटेशन में एक ड्रॉप डाउन बनाना है तो उसमें भी हम पूरी Bootstrap की हेल्प लेंगे ड्रॉप डाउन को बनाने में, और कैलेंडर के लिए भी हम हेल्प लेंगे Bootstrap की, और ड्रॉप डाउन को बनाने में तो पूरा ही हम Bootstrap की हेल्प लेने वाले हैं। तो आज हमने थोड़ा बहुत Bootstrap को देख लिया है और नेक्स्ट लेक्चर में हम Bootstrap की हेल्प से अपने रिएक्ट के फॉर्म को बनाना स्टार्ट कर देंगे।